हेलो, जय हिंद, नमस्कार। Welcome to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम फिर से आ गए हैं अपनी Tata Punch के अंदर, और आज जिस टॉपिक के ऊपर हम बात करने वाले हैं वो एक बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट होता है किसी भी गाड़ी का, और मुझे लगा कि इसका एक बार रिव्यू बनता है। और ये चीज़ है हमारे Tata Punch का Infotainment System. हम इसके ऊपर आज पूरी बात करने वाले हैं। इसके फीचर्स क्या-क्या हैं, मेरे वाले वेरिएंट में मुझे कितने स्पीकर्स कितने ट्विटर मिलते हैं, और साढ़े तीन हज़ार किलोमीटर से ऊपर गाड़ी चला ली, कैसा इसने परफॉर्म किया, क्या आपको बाहर से लगवाना चाहिए या फिर जो टाटा देता है हरमन के सिस्टम से ये ज़्यादा अच्छे हैं। और इसका एक ओवरऑल रिव्यू कि हाँ यार ये जो डील है वो एडवेंचर रिदम पे आपको लेनी चाहिए नहीं लेनी चाहिए, बिकॉज़ वहाँ से ये स्टार्ट होता है, ठीक है, या फिर आपको आफ्टर मार्केट लगवा लेना चाहिए जो कि जनरली लोग करते हैं, ठीक है। तो इसी के ऊपर एक छोटी सी वीडियो होने वाली है और मैं कोशिश करूँगा जितनी जल्दी हो सके रैप हो जाए एंड uh, ज़्यादा टाइम वेस्ट ना कर दे, फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए ऐसा है, ये है हमारी स्मार्ट की और गाड़ी चल चुकी है, मतलब ये three thousand three hundred eighty four आपको इसलिए दिखा रहा है बिकॉज ये ट्रिप भी है। एवरेज आप देख लो सोलह से फिफ्टीन पॉइंट नाइन पर गिर गया आपके सामने। वाह यार ये नई चीज़ थी, फिफ्टीन पॉइंट नाइन पर एवरेज जा चुका है। और शहर में यार ये गाड़ी एवरेज नहीं दे रही है, मैं मेरे को तो ऐसा लग रहा है शहर में ये सिटी में ये एवरेज मुश्किल से बारह या तेरह के बीच में दे रही है। हाईवे पे ये गाड़ी गॉड लेवल का काम करती है और सीधा पहुंच जाती है बीस किलोमीटर से ऊपर। आप जितना भी फ्यूल भराएंगे आपको हमेशा एहसास होगा कि ठीक है यार आपके अजम्पशन के हिसाब से फ्यूल ज़्यादा बच गया। तो फॉर श्योर हाईवे पे इस गाड़ी का एवरेज बहुत अच्छा है। शहरों में और ऊपर से यार इतना ट्रैफिक जाम है, मतलब मैं ब्लेम करूँ टाटा को भी तो कैसे करूँ, गाड़ी चली जरा जरा से पहले दूसरे गियर में रही है, वो क्या एवरेज देगी। हम अक्सर टाटा को ब्लेम कर देते हैं या किसी भी ब्रांड के आपने कार लिया यार मेरी तो शहर में जो एवरेज है वो दे ही नहीं रही, कैसे देगी, सिटी में जाम ही इतना है। मैं नोएडा गाजियाबाद की वीडियो डालता रहता हूँ, आप सुबह देखते होंगे डिस्कशन वाली वीडियो, इतना तो जाम है, थोड़ी सी गाड़ी चल रही है रुक रही है, थोड़ी सी गाड़ी चल रही है रुक रही है, कहाँ एवरेज बिल्ड होगा गाड़ी का। तो ठीक है यार, अब मतलब यही गाड़ी यही है, चलानी इसको ही है, अब एवरेज दे ना दे सच्चाई तो यही है, बट हाईवे पे दे रही है तो एटलीस्ट उसका सेटिस्फैक्शन है कि अच्छा दे रही है, ठीक है। विद दैट नोट सीधा आते हैं अपने Infotainment System पे। मैं पहले आपको अपनी गाड़ी का वेरिएंट बता देता हूँ जो लोग फर्स्ट टाइम पे वीडियो देख रहे होंगे। ये गाड़ी है Tata Punch की अकम्प्लिश डीजल वेरिएंट। जो कलर है इस गाड़ी का वो है मीटियोर ब्रॉन्ज और आ, क्या कहते हैं इसके अंदर जो Infotainment System आता है वो ये वाला आता है। और इसकी जो स्पीकर एंड ट्विटर का सेटअप है, इसमें चार स्पीकर दे रखे हैं, तो चारों गेट पे लगे हुए हैं। एक आपने ये देख लिया, ऐसे चारों गेट पर लगे हुए हैं, एक इधर होगा, एक हमारी साइड पे होगा यहाँ पर, और दो ट्विटर जो दे रखे हैं, एक ये रहा और एक जो ट्विटर दे रखा है वो वो रहा। तो चार स्पीकर दो ट्विटर का ये सेटअप है पूरा।
इसका Infotainment System का। एंड साउंड क्वालिटी मैं आपको बाद में टेस्ट कराऊँगा। सबसे पहले मैं इसके ओवरऑल लुक की बात कर लेता हूँ। देखो टाटा का ये जो हरमन सिस्टम है, ये आपको नेक्सॉन तक कॉमन मिलेगा, आपको अल्ट्रॉज में भी यही मिलेगा, पंच में भी यही है, और जो टियागो वाला वेरिएंट है उसमें ही हरमन का है, बट दूसरे डिज़ाइन का है, वो इस वाले यूनिट पे लगा मिलेगा आपको, पर मिलेगा आपको हरमन का ही। इवन आपकी जो हैरियर है, सफारी है, वहाँ पूरी गाड़ी में टाटा की आपको हरमन के सिस्टम से मिलेंगे। और हरमन एक बहुत रिनोन्ड कंपनी है जो लग्जरी गाड़ियों के लिए सिस्टम बनाती थी, जितना मुझे पता है। और चार स्पीकर दो का ये सिस्टम है। अगर आप मुझसे पूछें कि कैसा इसने परफॉर्म किया, तो भाई एज अ ओनर और क्या कहते हैं user of this infotainment system, ये एक्सेप्शनली वेल काम करता है। इसकी sound quality, beat, bass, treble, mix music, balance music इतना सुपर्ब है। मतलब ये मैं आपको एश्योरेंस दे सकता हूँ, अगर आप कोई गाड़ी ले रहे हो जिसका आपको Infotainment System या म्यूजिक सिस्टम आपकी प्रायोरिटी है, आंखें बंद करके हरमन के सिस्टम टाटा में लगवा, अगर आपको मिल रहे हैं, मतलब मिलेंगे ऑफकोर्स टाटा की गाड़ियों से ले लो, सोचना मत। म्यूजिक क्वालिटीज सुपर्ब। मतलब कोई भी अगर आपका यूज़र है जिसके पास आपके फ्रेंड्स हैं जिनके पास हरमन का सिस्टम उनकी गाड़ी में लगा है, वो आपको एक चीज़ फॉर श्योर बोलेंगे, भाई म्यूज़िक क्वालिटी तोड़ है एकदम, मज़ा आ जाता है। मतलब क्या बोलूँ इसमें मैं, इससे ज़्यादा और क्या डिस्क्रिप्शन दूँ किसी चीज़ का। म्यूज़िक सिस्टम एक नंबर म्यूज़िक क्वालिटी है, सारा म्यूज़िक। और आप यकीन नहीं मानोगे, मैं जब इसको रॉक पे सेट कर लेता हूँ इक्वलाइजर में, मैं आठ या दस की स्पीड वाला बंदा हूँ, मैं तो उनमें से हूँ भी नहीं जो बहुत लाउड म्यूज़िक सुनता हूँ। बीट मुझे लगता है आवाज़ उतनी होनी चाहिए जितना आपको सुकून मिले, बाकी हर एक की अपनी चॉइस होती है। कोई हाई म्यूज़िक सुनता है, कोई लो म्यूज़िक सुनता है, कोई हाई वॉल्यूम पे सुनता है। मैं मीडियोकर वाला बंदा हूँ, अपना दस बारह पे म्यूज़िक रहता है। मैंने आज तक इस गाड़ी का म्यूज़िक पंद्रह से मतलब पंद्रह या बीस या तीस तक भी नहीं ले गया। मुझे लगता है पीछे के हॉर्न नहीं सुनाई देते या फिर पीछे वाला कुछ अगर मतलब इंडिकेशन कर रहा है इधर तो ध्यान नहीं रहता, आप म्यूज़िक में लगे होते हो। तो मेरा पर्सनल चॉइस भी यही है कि मैं दस से बारह की वॉल्यूम में चलाता हूँ और ओवरऑल एक्सपीरियंस इतना अल्टीमेट है इसके म्यूज़िक सिस्टम को लेकर। तो पहली चीज़ ये हो गई। अब फटाफट देखते हैं ये दिखाता क्या क्या है। अपनी ज़रा स्मार्ट की को स्मार्ट जगह पर रख देते हैं, ठीक है। सबसे पहले आते हैं, थोड़ा मैं क्लोज ले लेता हूँ। देखो ये आपको सबसे पहले दिखा रहा है ऊपर 95.0 मेगा हर्ट्ज़ है, ये एफएम है, ये एफएम की वो है। आ, मैं देखता हूँ अभी कनेक्ट होता है कि नहीं। ये देखो यहाँ से ये जो बटन्स में दे रखे हैं इससे ये चेंज हो जाता है। ये 98 हो गया, ठीक है। हो सकता है आपको वॉल्यूम कटे, मैं फिर से चेंज करता हूँ। ये देखो ये 100 पहुँच गया, ये 90 वापस, ये 95 पर आ गया।
बड़ी मुझे भी अच्छे लगते हैं।
आ, क्या कहते हैं,
95 के छोटे एड ब्रेक्स।
तो ये हो गया इसका एफएम का मैं वॉल्यूम कम कर देता हूँ, ठीक है। अब आती है करंट टिप्स। ये क्या चीज़ दिखाता है, ये दिखाता है आपकी गाड़ी चलाने की रेटिंग्स होती हैं। ये अभी इसलिए नहीं दिखा रहा because गाड़ी अभी चल नहीं रही है आ, और ना ही कनेक्टेड है, बट अगर मैं इस पर एक बार क्लिक करके देखता हूँ कुछ आता है, हाँ आ गया है। तो ये अभी ज़ीरो इसलिए दिखा रहा है because मैंने इसे अभी राइड नहीं करी है गाड़ी, वरना ये जो एफिशिएंसी ड्राइविंग और सेफ्टी देख रहे हो ये इसको रेट करता है फाइव में से।
फोर पे आप चला रहे हो तो मतलब ठीक है, थ्री या टू पे आपकी रेटिंग आ रही है, थ्री पे भी आ रही है तो एवरेज हो गया, अगर थ्री से नीचे जा रही है टू पे, टू एफिशिएंसी मान लो टू बाई फाइव आ रही है तो आपकी गाड़ी एवरेज बिल्कुल नहीं निकाल पा रही है, आप बहुत गलत तरीके से चला रहे हो। ड्राइविंग स्किल आपकी अगर दो से पाँच आ रही है तो ड्राइविंग पे क्वेश्चन नहीं है, मतलब आपको देखना चाहिए। सेफ्टी मतलब किस तरीके से आप टर्न ले रहे हो, आपने बेड लगाई है नहीं लगाई है, हैंड ब्रेक कहीं ऊपर तो नहीं है चलाते वक्त, ठीक है। तो ये चीज़ें बताता है ये वाला वेरिएंट, मतलब ये वाला सेक्शन। डिस्टेंस ट्रैवल में किलोमीटर आएगा, एवरेज फ्यूल इकोनॉमी होगी जो आप, जब भी मैं हाईवे पे जाता हूँ मैं इसी को सेट करके जाता हूँ जीरो पे, और ये आपको बता देगा कि आपकी गाड़ी एवरेज कितना दे रही है। तो ये रियल टाइम एवरेज होता है, ठीक है। अब आते हैं वापसी, अब आते हैं इसमें क्या है, ये सब चीज़ें देखिए, एंड्रॉयड ऑटो के एप्पल कारप्ले बेस्ट पार्ट दे रखा है, लेकिन आपको एक केबल से कनेक्ट करना पड़ता है। तो मैं ये वाली केबल मैंने ली हुई है, मैं इसको इससे कनेक्ट करता हूँ, टाइप सी की है, यहाँ इसका पोर्ट लगता है और यहाँ कनेक्ट हो जाती है, ठीक है। ये दोनों के सीधे वायरलेस नहीं है, ये वायर्ड वाले हैं, आपको वायर से कनेक्ट करना पड़ेगा। अब आते हैं सीधा सेक्शन पे। सबसे पहले एंड्रॉइड ऑटो एप्पल कारप्ले कुछ नहीं है, वर्ड थ्री वर्ड्स, तीन वर्ड्स आप सर्च कर सकते हैं। रेडियो एफएम हो गया, यूएसबी, अगर आप यूएसबी पोर्ट इसकी जगह लगाना चाहें तो यहाँ यूएसबी पोर्ट लग सकता है, वायर लगाना चाहे वायर लगाओ, एक ही बात है, अपनी अपनी चॉइस है। वॉइस कमांड अभी ये कनेक्टेड नहीं है, बट मैं आपको दिखा देता हूँ, ये है इसका बटन, इसको क्लिक कर दो।
Say a command.
अब मैं अगर बोलता हूँ कॉल मॉम, तो I don't think ये अभी लेगा because ये कनेक्टेड नहीं है। वो देखो उसने कुछ और पकड़ लिया। ये स्पेसिफिक है बट थोड़ा स्लो है, मैं ये नहीं कह रहा।
Say a command.
अब ये बोलती रहेगी, मैं आपको बस डेमो दिखाना चाह रहा था, ठीक है।
Cancelled.
तो ये वॉइस कमांड अच्छी है, मैं ये नहीं कह रहा काम नहीं करती। कनेक्ट करो फ़ोन को, आपके फ़ोन के कॉन्टैक्ट्स में सिंक होने चाहिए। और आप बोलो, जैसे फॉर एग्जांपल आपको अपनी मॉम को कॉल लगानी, कॉल मॉम, ये कहूँगा पाँच दस सेकंड का गैप लेगी पर कर देगी सीधा, आपको डिस्प्ले हो जाएगा। इट्स गुड, मैं ये नहीं कहूँगा कि ख़राब है भाई, होना ही बड़ी बात है, ठीक है। व्हाट थ्री वर्ड्स हो गए। अब आता है ऑडियो सेटअप। ऑडियो सेटअप में आपके पास ऑप्शंस होते हैं, जैसे इसमें फ्लैट है, इसमें रॉक है, इसमें पॉप है, जैज़ है, क्लासिक है। ये चॉइस करता है बंदा कैसे कैसे यूज़ करना चाहता है यूज़र, आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं। ये कॉमन रहता है डिफ़ॉल्ट। तो मैं इसको जनरली गाड़ी को रॉक पे रखता हूँ और अपनी जितने भी बेस हैं, माइल्ड हैं, ट्रेबल्ड है, उनको ऑन रखता हूँ। उससे फ़ायदा ये होता है कि एक बैलेंस टोन आती है, सब मिक्सअप हो जाता है और बहुत अच्छे से प्रेजेंट होता है, ठीक है। अब आते हैं बैक पे, ये हो गया सेटअप, ऑडियो सेटअप पे। अब बीटी ऑडियो मतलब जो ब्लूटूथ से आप कनेक्ट करेंगे तो आपको उसको क्लिक करना पड़ेगा और ब्लूटूथ के थ्रू गाने चलेंगे। तो इसमें ब्लूटूथ के थ्रू गाने चल जाते हैं, बस एप्पल एप्पल और एंड्रॉयड जो है वो उससे करना। कॉन्टैक्ट जो है फ़ोन से जब आपका कनेक्ट होगा यूएसबी के थ्रू, इसमें डिस्प्ले हो जाएंगे। डूडल आप सेटअप कर सकते हो, आपको एक कनेक्ट नेक्स्ट ऐप डाउनलोड करनी पड़ेगी अपने फ़ोन में और उसमें एक फ़ोटो लगा दो। तो यहाँ पे माई स्टिकर में अगर आप एक्टिवेट इसको ऑन कर दोगे, ये देखो you can personalize sticker using connect next. But अगर आप माई स्टिकर देखोगे इसमें ऐसे, ये तो माई स्टिकर में ये यहाँ पे डिस्प्ले हो जाता है। मैं आपको प्रीव्यू दिखाता हूँ इसका, देखो प्रीव्यू यहाँ पे ऐसा डिस्प्ले होगा आपकी फ़ोटो जो भी आप स्टिकर लगाओगे वहाँ पे, पर ये ऐप के थ्रू होगा, ये इसमें नहीं होता है, ठीक है। ड्राइव नेक्स्ट इनका एक और फीचर है जो वही फॉर एफिशिएंसी दिखाता है। फेवरेट्स में आप कुछ भी मार्क कर सकते हो, फॉर एग्जांपल आपने जिनको भी फ़ोन किया है, फ्रीक्वेंटली डायल नंबर होते हैं, या फिर ये जितने भी मेरे मतलब हैं कॉन्टैक्ट्स, आप इस फेवरेट में सेट कर सकते हो।
इसके बाद इसमें सबसे आईपॉड कनेक्ट करना पड़ता है, तभी होगा। पार्क असिस्ट एक ऐसा फीचर है जो बहुत सॉलिड है, ये आपको एडवेंचर वेरिएंट से ही मिल जाएगा। इसमें आपको क्लिक करना और आपके पीछे का कैमरा एक्टिवेट हो जाता है। और बेस्ट पार्ट ये देखो अभी ये दिखा रहा है पार्क ब्रेक एंगेज क्योंकि पार्क ब्रेक लगे हुए हैं अभी। और इसका बेस्ट पार्ट ये है कि ये देखो, ये अडेप्टिव उसके साथ आता है। ये देखो, मैंने स्टेयरिंग घुमाया और वो देखो वहाँ वो चेंजेस होने लग गया। मैंने स्टेयरिंग इधर राइट में घुमाया, वो उधर राइट में चेंज। ये एक टाटा ने बहुत अच्छा काम किया, जो अडेप्टिव गाइडलाइंस इसमें दी है ना, स्टेयरिंग घूमने के साथ साथ वो वो करता रहता है। तो ये किसी भी बिगनर के लिए, न्यू लर्नर के लिए इतनी सॉलिड चीज़ है, यू हैव नो आइडिया. ये मुझे पता है बिकॉज मैंने गाड़ी चलाना इसी कार से सीखा है, और बैक करने में जो आसानी ये चीज़ देती है ना, ये आपको एक डायरेक्शन देती है। देखो जैसे फॉर एग्जांपल अभी स्टीयरिंग मैंने इधर करा तो ये बता रहा है कि आपकी गाड़ी नॉर्मली कहाँ, ये देखो मैंने पूरा स्टीयरिंग घुमा दिया है, देखो कहाँ दिखा रहा है। अभी मैंने स्टीयरिंग में अपनी साइड घुमाऊँ, राइट साइड में, ये देखो। तो ये बहुत अच्छी चीज़ है एक बिगनर के लिए, और जिसको मतलब अभी भी गाड़ी सीख रहा है, नहीं समझ आ रहा कैसे कहाँ फिट करना है, तो वर्क्स फेयर। पीछे के कैमरे की क्वालिटी अगर आप देखें तो ये देख लो आपके सामने है, बहुत ज़्यादा हाई डेफिनेशन नहीं है, बिल्कुल ख़त्म भी नहीं है, ओके है। नाइट में भी अच्छी खासी विजिबिलिटी आपको मिल जाती है जो कि आप एक्सपेक्ट करते हैं। तो ये है पार्क असिस्ट फीचर जो कि बहुत काम आएगा और आप चलती गाड़ी में उसको एक्टिवेट कर सकते हैं, which is exceptionally well. Phone setup, अपने फ़ोन का आप इसमें सेट कर सकते हो, पेयर न्यू डिवाइस, ब्लूटूथ वगैरह, ठीक है, कॉमन सी चीज़ है, इसको इतनी एक्सप्लेनेशन नहीं चाहिए। सेटिंग में जाके आप व्हीकल सेटअप कर सकते हो, park assist, lightning, voice alert आपको चाहिए नहीं चाहिए, ड्राइव नेक्स्ट का फीचर आपको चाहिए नहीं चाहिए। ऑडियो सेटअप में वही दोबारा आ गया, फ्लैट बॉटम। फ़ोन सेटअप में पेयर न्यू डिवाइस वापसी, वॉल्यूम सेटअप में आपको जो भी जितनी भी वॉल्यूम रखनी है फ़ोन की, नोटिफिकेशंस की, वो आप सेट कर सकते हो, ठीक है। साउंड डेमो मैं आपको दे देता हूँ अब स्पीकर के, ठीक है, ये बेस्ट चीज़ दी इन्होंने। और एपिक ट्रैवल में स्टार्ट करता हूँ और मैं वॉल्यूम देखो कितनी करता हूँ। ये अभी नाइन पे है, ये मैं आपको कैलवरी चेक कराता हूँ। ये देखो अभी नाइन पे और वॉल्यूम सुनना, मुझे नहीं पता कैमरे ने ये चीज़ या फिर इसके स्पीकर ने वो चीज़ कैप्चर की नहीं की, बट भाई पंद्रह में जो आवाज़ आती है ना, मोर देन सफिशिएंट है। सोचो तीस तक जाती है वॉल्यूम, तो निश्चिंत हो जाओ, म्यूजिक सिस्टम आपको बहुत तगड़ा मिलने वाला है। ये थीम्स हैं, आप जो भी सेट करना चाहें। वैसे मैं एक चीज़ बताऊं, बेस्ट पार्ट इसका ये है कि आ, जैसे ही आपकी नाइट मोड एक्टिवेट होगा, थीम उसके हिसाब से एडजस्ट हो जाती है, तो इतनी कोई परेशानी वाली बात नहीं है। ये था एक ओवरऑल फीचर का एक रिव्यू की How exactly इसमें काम करता है और कितने इसमें फीचर्स दिए हुए हैं। तो ये एक फुली लोडेड म्यूज़िक सिस्टम है, आप निश्चिंत रहिए। और अगर आप टॉप एंड वेरिएंट लेते हैं तो उसमें वायरलेस कनेक्ट हो जाता है और एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कार प्ले तो वो और बेस्ट है। पर अगर आप मेरे वाला वेरिएंट लेते हैं जो सेकंड टॉप मॉडल है तो इसमें आपको वायर के थ्रू कनेक्ट करना पड़ता है। और ये म्यूज़िक सिस्टम इतना बेस्ट है, इतना एफिशिएंट है you have no idea. Just a minute, मैंने लगता है वो स्टिकर ऑन करके छोड़ दिए हैं बिकॉज़ ये स्टिकर का दिखा रहा है। कहाँ गया यार वो डूडल? हाँ ये इसको ऑफ कर देते हैं, ठीक है। तो मैं सिर्फ यही बता रहा था आपको कि बहुत सेटिस्फैक्ट्री है music system. Rear parking camera इसमें मिल जाता है, ऑडियो सिस्टम इसका खतरनाक है, स्पीकर्स तो भाई हरमन के मान गया गुरु, सॉलिड सुपर से भी ऊपर मैं बोल सकता हूँ। एंड uh, और कुछ इसमें ऐसा बताने वाला नहीं है सच, मैं बस आपको एक रिव्यू देने वाला था। तो भाई म्यूजिक सिस्टम के पर्पज से अगर कोई Tata Punch को इग्नोर कर रहा है तो वो बहुत बड़ी गलती होगी। किसी से भी पूछ लो, जो भी Tata Punch ओनर है, आपके फ्रेंड नहीं है तो म्यूजिक सिस्टम में जाओ, कार को टेस्ट ड्राइव करके म्यूजिक से कनेक्ट करके देखो, आपको मज़ा ना आया तो रही बात। बाकी काफ़ी चीज़ें आपके फ़ोन के म्यूजिक आउटपुट पे भी डिपेंड करती हैं। जैसे मेरे फ़ोन का म्यूजिक आउटपुट बहुत अच्छा है और ये इससे कनेक्ट होकर दस बारह में ही इतनी साउंड दे देता है। और मेरा जो कज़न भाई है उस पर आईफोन इलेवन प्रो है, उसमें अगर मैं पंद्रह सोलह पे भी कनेक्ट करूँ तो भी इतनी खास वॉइस नहीं आती। I don't know ये क्या, ये ग्लिच है क्या कह लो, बट ये मैंने नोटिस किया है, मेरे साथ जो फ्रेंड्स बैठते हैं वो भी ये कहते हैं कि यार जब भी हम आईफोन को इससे कनेक्ट करते हैं पता नहीं क्यों इतनी अच्छी वॉइस नहीं आती, बट एंड्रॉयड फ़ोन को जब भी इसके साथ कनेक्ट करो, स्पेशली मेरा वाला एल जी विंग जो मैं यूज़ करता हूँ वीडियो बनाने के लिए, बहुत अच्छा आउटपुट देता है। I don't know ये एक जस्टिफिकेशन है कि नहीं, बट जो मुझे महसूस हुआ मैंने आपको बता दिया। ये मेरा खुद का परसेप्शन है, मेरे फ्रेंड्स का परसेप्शन है जो गाड़ी में अक्सर बैठते रहते हैं। तो इसके अलावा इसमें आज सच कुछ बताने वाली बात नहीं है। एंड्रॉयड एप्पल यहाँ से कनेक्ट होता है और ओवरऑल ये म्यूजिक सिस्टम बहुत बहुत सॉलिड है। और आप कनेक्ट नेक्स्ट ऐप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से, उससे भी कनेक्ट कर सकते हैं और उससे ये चीज़ें पीछे से भी एक्सेसिबल हो जाएंगी। आपको इसमें करने की ज़रूरत नहीं है कि आपको टच ही करना है, आप ऐप से इसको पूरा कंट्रोल कर सकते हो। So with the price of eight lakh eighty thousand, मैं अपने वाले वेरिएंट की बात कर रहा हूँ, एट पॉइंट सेवन सॉरी, ठीक है, एट पॉइंट सेवन, हाँ एट पॉइंट सेवन। और उसमें ये वाला म्यूजिक सिस्टम जो कि फुली कैपेबल है हर चीज़ के लिए, डेली यूसेज के लिए, हाईवे यूसेज के लिए, rear parking camera, safety, everything, it's just exceptionable. इसमें आपको वॉइस कमांड भी मिल रही है और यही आपको उसमें मिल जाती है। मैं ये नहीं कह रहा आप यूज़ करोगे, बट एटलीस्ट वो फीचर है तो उसको अप्रिशिएट करना चाहिए। And overall this music system is perfectly fine, balance, आपको मज़ा आएगा। एक बार जाओ टेस्ट ड्राइव लो and I am damn sure you will enjoy this. ठीक है, with that note we are ending this video. Thank you for watching and कुछ कमेंट्स या कुछ जाना हो आपको Infotainment System के बारे में, let me know in comment section. बाकी thank you for watching, stay safe and bye bye, जय हिंद।